नमस्कार दोस्तों, Medicine Knowledge for इस चैनल पर आप लोगों का स्वागत है आज इस वीडियो में हम लोग लाइव देखेंगे कि स्लाइन को कैसे लगा जाता है पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया कि स्लाइन लागाने के लिए कौनसा कौनसा इंस्ट्रूमेंट यानि की समगरी का ज़रूरत पड़ता है अगर आप लोगों को ये वीडियो नहीं देखेंगे तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन के देखना तो आप लोगो आप पर जाके देख सकते हो कि कौनसा कौनसा इंस्ट्रूमेंट क्या का सेटप का जरूरत पर देखने के लिए इस वीडियो में मैं स्रिफ स्लाइन को लागाने का तरीका को दिखाऊंगा तो बीना स्किप किये वीडियो को पूरा आखिर तक देखना तो जैसे के आप लोग देख रहे हो यहाँ पर एक एक एनेस 500 ml का बॉटल लिया गया है तो उसके उपर अभी आईबी सेट का जो पॉर्शन है उसको लगा जा रहा है एक साइट से लगाने के बाद दोस्तों यह जो ड्रीफ चेंबर है ड्रीफ चेंबर को उगली से प्रेस के जाता है और इसके अंदर जो लिक्विड है यानि कि जो सलाईन है वो इसके अंदर आ जाता है उसके बास उसके बाद जो है इस बॉडल को हैंक किया जाता है यानि कि लटका जात निकलने के बाद दोस्तों नीडिल को लगाने अधर लगाने के बाद नीडिल से भी यह वोता है उसके बाएक बाएक पर पाैप को छोटा चोटा इससे में काट ले जाता है ताकि जो इंजेक्शन है उसको लगाने के बाद टेप को टेप से उसको होल्ड किया जाए इसके कारण से जैसे कि आप लोग इस वीडियो में देख पा रहे हो मैं एक थोड़ा सा टेप लिया गया उसके बाद जहाँ पर स्लाइन लगाना है उसके उपर टाइटली बंद जाता है ताकि जो ब्लाट फ्लो है वो ब्लाट फ्लो बंद हो जाए और जो भेन है यानि के नस है वो असनी से पर फिर से rapid लेके अच्छे स को आच्छे से साब के जा रहा है जगा को ताकि आच्छे से भेन गोडव एड़िए जनों करपाए उसके बाद जो है हाथ को आठ लोग जैसे के नीचे नीचे का इसा भी कर पक निचे पकड़ करके फिर कहा भीने वो धरे Shooting वीडियो में देख रहे हो यही है प्रोसीडियोर जो है आईवी सेट को लगाने का जैसे कि आप लोग देख पारे हो जो जगा भेन यानि की नस मिला वह जगा को नीडिल से चस्ट 25 डिग्री एंगेल पे उसको फूस्क करके अंदर धकला जा रहा है उसके बाद जो इंजेक् तो यही सब ज्यादा बरा दिक्कत होता होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि इंजेक्शन बड़ा बहन लग गया लेकिन लगने के बाद भी जो आईवी सेट आएवी सेट के अंदर ब्लाड कलेक्प नहीं हो रहा है इसका मतलब है जो नीडिल जो हम लोग रहे हैं आईवी बलाड आ गया तो बलाड आ गया इसका मतलब है जो नीडिल है बहुन के अंदर उसके बार जाया उसकी बार प्रिक्विड पासिंग Αसप्ट सुझी बड़ाबर हो रहा है कि नहीं वह देख नहीं पार जा रहा है यानि कि लिक्विड जा रहा है अभी एक टेप के चोटा सा टेप का टूकड़ा लेके उसको हाथ के उपर फिक्स किया जा रहा है ताकि हाथ हिलने दुलने से जो आई भी सेटे वो नस के अंदर से निकलना जाए और कोई प्राबलेम भी ना हो दोस्तों एक चीज यह आपे पताना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप लोग देख रहे हो कि यह जो जहाँ पर नीडिल लगा है नस के अंदर अगर वहाँ पर थोरा सा भी सुजन दिख रहा है या फिर सुजन वह धिरे-धिरे बर है बड़ा हो रहा है और जो लिक्विट फ् तो तुरा सा आगे पीछे करके हिला जाता है अगर पासिंग नहीं हो आ तो उसको भेन से निकलके तुसरा नस पर ट्राइ किया जाता है तो यही होता है स्लाइन लगाने कदरिका अगर यह वीडियो अपलोगों को पसंद देया तो वीडियो को लाइक करना मत बूलना तैंक कि दुस्तों